बिशुनपूर प्रखंड में पिछले माह से लगातार चोरी करने वाले गैक के पांच सदस्यों को गुप्त सूचना के आधार पर बिशुनपूर थाना प्रभारी ने धर दबोचा है जिसमें डीलर महिश्वर भगत का बेटा अंकित भगत भी शामिल है जो चोर गिरो सरगना का नेत्वत्व कर रहा था पांचों लोगों के गिरफतारी से प्रखंड के व्यापारी साहितां लोगों ने राहत की सांस ली है गौर तलब है कि बिशुनपूर प्रखंड में लगातार अज्यात चोरों के द्वारा दुकान वविद्यालेओं ताला तोड़कर लैपटॉप चावल सहित अन्यसामान की चोरी हो रही थी जिससे दुकानदार रशिक्षक काफी परिशान थे सभी चोरों के पकड़े जाने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली है वही घटना के संबंध में थाना प्रभारी कुंदन कुमार सिंग ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली की एक चोर गुरुवार की देर शाम बिशुनपुर हाई स्कूल मोड के समीट है जिसके बाद टीम बना कर वहाँ पर पुलिस पहुची तो पुलिस को देख एक लड़का भागने लगा जिसे पकड़ कर विशुनपुर थाना लाया गया जहां पर पूचताच में उसने अपना नाम अंकित भगत बतलाया साथ ही चार अन्य साथियों के नाम बताएं जिसके मिशान देही पर चोरी किये गए लैपटॉप सहित कई अन्य समानों को बरामत किया गया है बरामत समानों में HP कंपनी का एक लैपटॉप एक कंप्यूटर की बोर्ड कारा रंका देल कंपनी का एक लैपटॉप घटना में को अन्जाम देने वाले लोहे के औजार हथोड़ी बरामत हुआ अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले